जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है लूका की पुस्तक, उसका उन्नीसवां अध्याय और उसका आठवां वचन। वचन कहता है, जक्कई ने खड़े होकर प्रभु से कहा, प्रभु देख, मैं अपनी आधी संपत्ति कंगालों को दे दूँगा और यदि मैंने किसी से अन्याय करके कुछ भी लिया है तो उसे चौगुना लौटा दूँगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर तेरे इस पवित्र सामर्थी वचन के लिए। दोस्तों, ये वचन हमें बताता है कि हम क्या थे, हम क्या थे जब हम पाप में थे, जब हम पाप के गुलाम थे, जब हम शैतान के गुलाम थे, तो हमारे अंदर घृणा थी, हमारे अंदर स्वार्थ था, हमारे अंदर नफरत थी, हमारे अंदर द्वेष था। हम सिर्फ अपने बारे में सोचते थे, हम सिर्फ अपने सुख के बारे में सोचते थे और हमें कुछ नजर नहीं आता था। हमारे अंदर एक अंधकार था और वो अंधकार सिर्फ हमें अपने स्वार्थ के बारे में बताता था, अपने सुख के बारे में बताता था। लेकिन जैसे यीशु आया, जैसे यीशु हम में आया, जैसे यीशु की ज्योति हम में आई, वैसे ही हमारे अंदर वो अंधकार निकल गया और उसकी ज्योति का प्रकाश हमारे अंदर इतना फैला कि हम उस स्वार्थ को अपने अंदर से निकालना चाहते हैं। हालेलुया। हम नहीं चाहते कि हम स्वार्थी रहे, हम नहीं चाहते कि हमारे अंदर कोई द्वेष रहे, कहीं कोई ईर्ष्या रहे, कोई भी चीज़ जो बुराई है वो हमारे अंदर रहे, क्योंकि Bible कहती है यहोवा का भय मानना बुराई से बैर करना है। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। इसलिए जक्कई ने जब यीशु मसीह को पाया, यीशु मसीह के को अंदर पाया, यीशु मसीह की उपस्थिति को अपने अंदर पाया, तो उसने उसने यह ऐलान किया कि नहीं, मेरा जो कुछ भी है मैं कंगालों को दे दूँगा। अगर मैंने किसी से बुराई की है तो मैं उसको भलाई के साथ उसका फल दूँगा। मैं ऐसी ज़िंदगी नहीं जीना चाहता हूँ। यीशु मसीह ने यही कहा है। मत्ती 4:17 में परमेश्वर ने कहा है कि मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य तुम्हारे निकट आ रहा है। हालेलुया। मन का फिराना परमेश्वर को पाना है। मन का फिराना यीशु मसीह को अपना बनाना है। मन का फिराना उसकी धार्मिकता को अपना बनाकर जीवन को बिताना है। हालेलुया। इसीलिए इसीलिए मत्ती 6 का 24 कहता है कि कोई भी व्यक्ति दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता, क्योंकि वो या तो एक से बैर और दूसरे से प्रेम करेगा या एक से घनिष्ठता रखेगा और दूसरे को तुच्छ जानेगा। तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते हो। यस, हम परमेश्वर की सेवा करने के लिए अपने स्वार्थ को हमें अपने जीवन से निकालना ही होगा। और यही किया था, यही किया था पतरस ने। जब पतरस रात भर मछलियों को पकड़ने के लिए पसीना बहा रहा था, जाल डाल रहा था उस नदी में, उस लेक में, उस गलील की झील में, और उसे कोई भी मछली उसके हाथ में नहीं आ रही थी। लेकिन सुबह जब यीशु आया, उसकी नाव पर चढ़ा, जब यीशु मसीह उसके अंदर आया, जब यीशु मसीह ने बताया कि मछलियां कहाँ हैं, तू जाल वहाँ डाल, और हजारों मछलियां, इतनी मछलियां आ गईं कि दोनों नाव, दोनों नाव भर गईं, जाल फटने लगे।
लेकिन जब इतनी मछलियां उसने एक साथ देखी, लेकिन जैसे ही यीशु मसीह उसके अंदर आया, जैसे ही उसने यीशु मसीह को पाया, जैसे ही यीशु मसीह की ज्योति को पतरस ने पाया, वो सारी मछलियों को छोड़कर यीशु मसीह के पीछे हो लिया। वो यीशु मसीह के पीछे हो लिया, क्योंकि उसने जाना कि सच्चा धन तो ये है, सच्चा सुख तो ये है, सच्चा खजाना तो मेरा प्रभु है जो मेरे साथ है, वो मेरा उद्धार है जो प्रभु ने मुझे दिया है यीशु मसीह के द्वारा। इसलिए दोस्तों, उस खजाने के द्वारा, उस खजाने के लिए हम अपने जीवन को बिताएं। वो जो खजाना जो अनंत काल तक हमारे साथ रहेगा, वो खजाना जो अनंत काल तक हमें सुख देगा, वो खजाना जो अनंत काल तक हमें अमीर बनाकर, धनी बनाकर इस धरती और स्वर्ग में सिंहासन देगा। धन्यवाद देता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में, तेरे नाम में शिफा है, तेरे नाम में उद्धार है और तेरे नाम में ज्योति है, पवित्रता है। जब भी हम यीशु तेरा नाम पाते हैं, जब भी हम यीशु तेरा नाम अपने अंदर महसूस करते हैं, तो हमारे अंदर से अंधकार दूर हो जाता है, हम पूरी तरीके से बुराइयों से दूर हो जाते हैं। हमारा मन करता है तेरा पवित्र, तेरा पवित्र चरित्र हमारे अंदर आता है और हम दूसरों की सेवा करने के लिए, हमारे अंदर दूसरों की भलाई करने के लिए, दूसरों को देने के लिए हमारा मन उमड़ता है और हम पूरी तरीके से तेरे चरणों में, तेरे पवित्र के साथ, तेरी समानता में अपने जीवन को बिताने लगते हैं। और धन्य है, यही तू चाहता है, यही तो तू चाहता है, यही तो धर्म है, यही तो यीशु है कि यीशु मसीह धरती पर आया ताकि हम अपने जीवन को पाएं, अनंत काल का जीवन, बहुतायत का जीवन पाएं जो परमेश्वर यीशु मसीह में है। हालेलुया, हालेलुया। आज का दिन परमेश्वर अद्भुत है। आइए हम प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से। दोस्तों जो सुन रहे हैं, अद्भुत आशीष पाएं, सुख पाएं और वो खजाना जो यीशु मसीह में है उसको अपने अंदर रखें और अपने स्वार्थ को बाहर फेंक दें ताकि हम उसकी समानता में जी सकें। आमीन, आमीन, आमीन।